एक स्टूडेंट और एक टीचर के बीच में अफेर हो जाता है पर ट्विस्ता बात है जब एक टीचर एक बहुत ही डेडली राज छुपा रही थी यह राज सब कुछ बरबाद कर सकता है यह राज क्या था कि हम आज के हमारे मुवी ब्लाक आलएक यह 2021 की एक जर्मन थिलर करेंगे अगर आपका वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर देजाएगा अपी नेक्स तरीके एक स्पेशल स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होते हैं और हम एक और लेड़ी को बीच पर देखते हैं दूसे उस पर कोई नजर रग रहा था और अपना टॉग को उस पर छोड़ देता है उस ओड लेड़ी ने भागने की बहुत कोशिश की पर वो टॉग उसे मार डालता है यहाँ वारा मेंट क्यारेक्टर जिसका नामे जोनस उसकी दादी थी जोनस के ग्रैंट फादर फेट रिक तो अकेले पड़ गए थे जोनस क कि फादर ने अपने आपको बचाने की कोशिश की पर इसमें वो फेल हो गए एक्सिडेंट होकर उनकी डेट हो जाती है अब जोनस के पास उसका क्लोज कोई भी नहीं था उसके फादर उसके ग्रैंट फादर से बात नहीं करते थे तो इस वज़े से उनके पास भी उनहीं है नेक्स मोमेंट पर फेट्रिक जोनस से मिलने के लिए वह दे कि अगर तुम मेरे साथ रहना चाहो तो रही सकता हो तुम्हारे फादर के साथ में अच्छी रिलेशनशिप मेंटेंग नहीं कर पाया पर मैं तुम्हारे साथ ट्राइ करना चाहता हूँ जोनस को सुनकर कर चलो उन्हें बीच पर लेकर जाती है उसने कहा कि तुम्हारे लाइंग वेस्ट टीचर का एक्सिडेंट हो गया इसी वज़े से कुछ दिनों के लिए मैं सिखाने के लिए आई हुई हो लाइव में कब क्या हो जा इसके बारे में प्लान नहीं कर सकते है तो लाइव जैस है वहती है कि मिज़र शिफ्टिंग कर रही है उसमें मुझे तुम्हारी है चाहिए यह सब इसके लिए मान जाते हैं हम देख सकते हैं कि जोनस और नीना एक दुसरे के बहुत अच्छे फ्रेंड्स थैं काम करते हैं जोनस और इसका फ्रेंड हेलेना को चेक आउट करता है नीना नीचे काम करी थे और कुछ चीजों के लिए क्लॉजट चेक करते हैं इसमें उसे एक बाइग मेरा पर इवर देख पाते हैं इससे पहले हेलेना उसे रूख लीती है फिर से उसने उसमें काम पर लगा दिया काम करते हैं नीना के पहर पर चोट आगए थी तो इस सब हेल्प करते हैं इविनिंग में जोनस उसके पास आता है यह बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंट करते हैं जो बैग हेलेना छुपाने की कोशिश कर रही थी और उसमें दिखते हैं कि जोनस के बहुत सारे फूटोस थे हैं वह यहाँ आने से पहले जोनस से अफसेच थी इस अगली सुबाद जोनस जब मॉर्निंग रन कर रहा था तो हैलेना भी उसके पास आ गए उसे नीना के बारे में पुछते हैं अगरती कि क्या तुम दोनों का पहल हो जोनस कहता है कि अब तक हम दोनों को पता नहीं है और फ्यूचर में क्या होगा इसके बारे हम बता नहीं स हो रही थे तो उसके पास आजाती है उसे चलने में हिल्प करता है और कहता है कि तुम पूरी औरत की थरा चल रहे हो दोनों इस पर बहुत अस्ते हैं अच्छा टाइम स्पेंट करते हो एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी पोएम लेकते हैं ग्राइंड फादर नहीं देखा औ और कहते है कि ठीटा किया है उन्हें वराइटिंग वैसे भी कभी भी पसंद नहीं आती है जोनस का इन सब बातों से चला गया था अगले दिन हलेना ने जोनस को क्लास के बाद रुखने के लिए का वो कहती कि नीना की पोएम तुम ने लिखी है जोनस इसके लिए उसे स्व बाहरी बुक्त कर वहां से ओचा रहा था तो हेलेना उसे स्टाप कर ले दिया उसने का आख में शावर लेकर आते हूं तब तक तुम मेरा वेट करना जोनस उसे देख पार इसी तरीके से अपने कपने चेंज कर रही थी हलेना उसकी व्रैटिंग पर दिया उसे वह बहुत अच्छी लगी उसकी आखों में आसो आ गए थे जोनस उसके आसो वोचता है और दोने एक दुसरे को किस करते हैं इसके बाद वो इंटिमेट हो गए थे अगले दिन स्कूल में दोनों एक साथ या रहे थे नीना हमेशा जोनस का स्कूल जाते हैं तो उसका वेट करती थी उ ने नोटिस करती है तो जिस तरीके से एलेना जोनस को हाथ लगाती है इससे बात वो कन्फिम कर सत्थी निवात में बश में दोनों लेघ अपरों एक साथ एलेना कीक। मैं बहुत जोट कहा हम दोनों बहुत दिनों से हमvelmente हैं यह जाती हो आए तो नेक्स टाइम खुद राइट करना गर जाते हो नीना ने जोनस से गाँ कि मैंने हलेना को बता दिया मेरी पोएम तुम नहीं लिगे थी जोनस कहता है कि उसे पता है उसने मुझसे इसके बारे में बात के थी यह बात नीना को वीर्ड लगी क्योंकि हलेना प्रिटेंड कर अज नीना और जोनस मिलकर जोनस के पैरन्स के घर पर जाते हैं वो इसे फ्रेसर रहने के लिए रिडी कर रहा था नीना कहते हैं कि तुमारे ग्रेंड फादर बहुत ही रूड है जोनस ने कहा कि कभी भी मेरे फादर के टैलेंट को देखने पाए इसी वज़े से उग कभी से डरते हैं पर में तुमें कभी भी छोड़ कर नहीं जाओंगी अभी तोनक कपल बहिंच चुके थे नेक्सल में हम देखते हैं कि इनकी स्कूल की 50th Anniversary थी फेटरिक उन्हीं की स्कूल में पढ़ाते थे तो उन्हें लेक्चर देने के लिए बुलाया किया जोनस और उसकी स जोनस से इसके बारे में बात की जोनस इस बात को इग्नोर कर देता है निना ने कहा कि हलेना ने अपने हेर्स भी कट कर लिये थे जैसे हो किसी और की तरह दिखना चाहते थे जोनस उसे पावे समझते है तो इस बात से इन दोनों में चगड़ा हो गया और नीना रोते रोते इसके बाद फिटरिक एक ओर लेट लेटर खुल कर देखते हैं। जूल और नीना जब रनिंग करें थे तो जूल ने कहा कि हेलेना की वज़े से फेटरिक को प्रॉल्म आया था यह बाद वहा कि भी आट थे निना इस बात को पहले डाउट करें थे पर जूल को भी यही लगा था तो इस वज़े से इसे पर्शू करने के लिए रेडियो जाती कल के बाद फेटरिक ज़रा डर गए थे वो जोनस को स्कूल चाने से मना करते हैं उन्होंने हेलेना के बारे में जोनस से पूछा जोनस पूछता है कि क्या आप उन्हें जानता है फेटरिक करता है कि उस तरीगे से दिखने वाली एक टीचर को मैं जानता था जोनस उनके बा जूल से बुछता है कि नीना उखा है जूल ने कहा क्यों लैबरेरी में है नीना को जब बात पता चले तो हेलेना उसके पास आ गये थे नीना बुछती क्यों टीचर और तुमारे भीच में करें क्या है लेना इस बात से बहुत ही ज़्यादा हो कि और वही पर उसका गला जूल ने कहती कि अभी लैबरेरी से है वहाँ पर नहीं है जो भी किया इसके बारे में उसे बहुत बुरा लगता है वो निना को लाइबरेरी के बॉक्स की पीछे चुपा देती है इसके बाद व स्कूल के सप्लाइ से एक ब्लांकेट और कुछ रोप्स लेकर आती है सब से चुपते चुपा दे उसने निना की बॉड़ी को कवर अब कर दिया और पीछे के डोर से अपनी काड़ी में और रख देती है निना की बाइसिकल अभी यही थी है तो उसे भी अपनी काड़ी में और रख देती है जोनास हर जगा अब निना को डूनने की कोशिश करता है त उसने आकर अपने फ्रेंट से बात की, तुझे इस गेटी को लाइबरीरी में थी, शाम में हेलेना डेट बॉड़ी लेकर सी के पास आई, उसने बाइसिकल और बॉड़ी वही रखती, यानि सब को लगे कि निना की डेट स्विमिंग करते वक्त हो के, शाम में फेटरिक हेलेन की पाउडर बनाती है, जिससे आदमी मर सकता है, यह वो अपने साथ लेकर आई, जोनस हेलेना से कहता है कि निना कायव हो गई है, हेलेना कहती है कि मैंने उससे लाइबरेरी में बात के थी, उसे हम दोनों के बारे में पता चल गया था, उसे घर से बाहर आते हुए मुझे जोनस कहता है कि तुम्हें इस तरीके से रात में मेरे घर पर नहीं आना चाहिए था, हेलेना ने कहा कि तब तु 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 कि उन्हें कुछ भी पता नहीं है तुम्हारी पूप बहुत ही फेमस हो जाए कि अब हम दोनों प्रेक अब कर लेते हैं नीना का भी गुसा शान्त हो जाएगा तुम्हारे बच्ची होगे और आगे की लाइफ बहुत ही अच्छे होगे यह कर वो जाने लागे पर जोनास उसे रोक लेता है यह दोनों फिर से एक दूसरे के साथ इंटिमेट होगे जो वाइन हेलेना ने जोनस को दी ती यूसने बहुत ही कम भी थी तो इसका बहुत ही थोड़ा अस्वर पड़ता है आज जो फेडरी के वाज बहुत ही लेड कर बारा है फेडरी को पता चल गया था कि जोनस हेलेना के साथ था जोनस ने कहा कि हो मुझे पर बिलिव कर दिया वह आप की तरह नहीं है सुबह फेटरिक जोनस को ठाकर गए थे कि निना की डेट बोड़ी मिली है सब लोग जल्ली से वहावर पहुज गये फेटरिक को शौक लगता है और वह भी नीचे गिर गये जोनस ने कहा कि निना की स्विमिंग बहुत ही अच्छी थी इस तरीकी से उसकी टेट नहीं हो सकते निना की फ्रेंड जूल यहाब रात है और उससे बुछते है कि मरने से पहले तुमने निना से क्या बात की थी जूल गहती कि हेलेना के बारे में इंफॉर्मेशन निकल वा उससे उने पता चला कि हेलेना की तरह दिखने वाली एक टीचर की टेट हो गई थी उसने भी समुन्दर के पास सुसाइड की थी हेलेना ने फिटलिक से बात की कहा कि मेरी मदर तुमसे बहुत ही प्यार करती थी इसका मतलब ही जिसने सुसाइड की थी वो हेलेना की मदर थी हेलेना ने कहा कि मेरे मदर को लगता था कि तुम अपनी फैमिली हमारे लिए छोड़ दोगे जब तुमने उसे ब्रेक अप किया तो बहुत ही जादा तूट गई थी वो मुझे समुंदर के पास लेकर गई मैरे सामने उसने सुसाइड कर ली थी तुमने मुझे से सब को छेन लिया था और इसी वज़े से तुमारी पूरी फैमिली को मारने के मैंने ठान ली मुवी के फर्स में हमने जोनस की ग्रैंड मदर की डेट देखे थी उसके बीचे डॉग को लगाने वाली हेलेना ही थी जोनस के पैर्स को भी हेलेना नहीं मारा था सब कुछ पता चलने के बाद जोनस घर पर आया हेलेना उसके पास बहुच जाती है कहती कि तुमारी ग्रैंड फादर अब घर पर रह सकते है उन्हें घर पर लेकर आई थी जोनस उसे बाहर लिजा कर बुच्छ था और हेलेना ने उसे सब कुछ सच सच बता दिया यह सब सुनकर जोनस को शौक लगा वह अपना होश खोने लग गया था इनकी गार्डन में एक पॉंट था जिसे घशिक तुए लेकर जाकर जोनस को डुबा रही थी जोनस उपर आने की बहुत कोशिश करता है पर हेलेना ने उसे डुबा दिया वो पुरी तरीके से नीचे जला जाता है और फिर से उपर आ गया इंडर डालेकर उसने जोर से हेलेना को माला वो भागते वक्ते घर में आ गया फ्रेडरिक जोनस को हेल्प करने की कुशिश करता है पर वो पुरी तरीके से पैरलाइस्ट हो गये थे वो पने पानी का जग नीचे किरा जेते है घर में आने के बाद हेलेना डारेक्ली जोनस पर अटेक कर दिया है गला दबा कर उसे मार डाल रही थे तब जोनस ने जग से एक लास लिया उसके सीने में डाल दिया इसी के साथ हेलेना की टेथ हो गए ग्राइंट फादर के बास एक लेटर था इस लेटर में हेलेना की मदर ने उससे कितना प्यार कर दी थी इसके बारे में लिखा हुआ था पेटरिक की गलती की वज़े से उसकी पूरी चनरेशन को भूगतना पड़ा इसके साथ ये मुवी एंड हो जाती है